अच्छे और मजेदार news Hindi में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रहे बेल आइकॉन को दबा दीजिए। धर्मगुरुओं की अपील, इस बकरीद ना मिले गले। बकरीद ईद उल अजहा के मौके पर इस साल यूपी में कुछ अलग ही नजारा नजर आने वाला है। दरअसल इस बार राज्य में व्यापक स्तर पर फैले स्वाइन फ्लू के चलते मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली ने अपील जारी की है कि इस बार बकरीद की नमाज के बाद गले ना मिले बल्कि सलाम करके मुबारकबाद दें। दरअसल यह अपील इसलिए जारी की गई है कि गले ना मिलकर स्वाइन फ्लू के वायरस को और फैलने से रोका जा सके। उत्तर प्रदेश के पिछहत्तर में से छियासठ जिलों में स्वाइन फ्लू अपना पैर पसार चुका है। इसी वजह से मुस्लिम धर्म गुरु थोड़ी ज्यादा सतर्कता बदल रहे हैं। दरअसल ईद पर कुछ लोग तीन बार गले मिलते हैं तो कुछ एक बार। इसी वजह से धर्म गुरुओं को बकरीद से पहले अपील जारी करनी पड़ी है। आपको यह भी बता दें कि उत्तर प्रदेश के पिछहत्तर जिलों में से छियासठ में यानी प्रदेश के करीब अठासी फीसदी इलाके में स्वाइन फ्लू के मरीज मिले हैं। गौर करने वाली बात यह है कि स्वाइन फ्लू के राज्य में कुल दो हज़ार सात सौ पच्चीस मरीजों में सोलह सौ बाईस केवल लखनऊ में मिले हैं, जिनमें से बारह की मौत हो गई है। ईद की सबसे बड़ी नमाज भी प्रदेश की राजधानी लखनऊ में ही होती है। आमतौर पर नमाज के बाद एक व्यक्ति दर्जनों लोगों से गले मिलता है। ऐसे में इस बार स्वाइन फ्लू के फैलने की गुंजाइश कुछ ज्यादा ही बढ़ सकती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपने सुझाव दीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।